नमस्ते, पिछले क्लास में हम तुलसी दास जी के बारे में बताये थे आज हम तुलसी दास जी के द्वारा विरचित रामचरित मानस के कुछ पंक्तियाँ के बारे में विचार करेंगे इसके पहले रामचरित मानस के बारे में भी हम लोग बताये थे उसमें मैंने बताया था रामचरित मानस का एक सुन्दर अध्या याने कांड है सुन्दर कांड सुन्दर कांड रामचरित मानस के साथ कांड़ में हमसे एक है संपोर्न रामचरित मानस में शीराम के शावरी और विजे की गाथा लेगी गए है तो सुन्दर कांड में हनमान के बल और विज़े का उल्लेख है हनमान जी का लंका की और प्रिस्थान विभीशन से भेंट सीता से भेंट करके उने स्टीराम की मुद्रिका देना अक्षे कुमार का वद लंका दहन और लंका से वापसी का वर्नन इस अध्याई में हुआ है अब हम हनमान जी के बारे में थोड़ा सा जनकारी प्राप्त करेंगे भार्दी महाकाविरामायन के मुख्य पात्र है हनमान हनमान जी बजरंग बली के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इनका शरीर वज्र की तरह कढ़िन था यानि कढ़ोर था हिंदू पौराणी कढ़ावों के अनिसार हनमान मारुती अर्थार मारुत नन है अब हम पंक्तियों देखेंगे हनमान तेही परिसाकर पुनिकीन ही प्रना राम काजू कीनहें बिन मोही कहां बिश्रा सीता जी से मिलने के लिए समद्र पार करने वाले हनमान को आराम करने के लिए समद्र की आग्या से माइनाग परवत समद्र से उपर आते हैं और हनुमान जी सिर्फ तार्थना करता है थोड़ा विश्राम करके जाएं। लेकिन हनुमान जी माइनाग परवत से कहता है मैं राम की आत्यापूर्ती के लिए जा रहा हूँ। जब तक मेरा काम पूरा नहीं होगा, तब तक मैं विश्रम यानि आराम नहीं कर पाऊंगा। वो काम पूरा करने के पहले आराम करना सही नहीं है। यह है इस पंक्ती का अर्थ। अगले पंक्तियां हैं। राम काजू सब करिह हू तुम्ह बल बुद्धी निधान। आसिश देई गई सुहर्षी चलेवू हनमान। सिदाजी से मिलने समद्र के उपर से जाते वक्त। सुर्सा नामक नागमाता को देवताय हनमान की शक्ति परीक्षा के लिए भेज रहा है। दोनों के बीच युद्ध होता है और हनमान जी का विजय होता है। सुर्सा ने हनमान से कहा तुम स्री रामचंद जी का सब कारिकर पाओगे। क्योंकि तुम बल और बुद्धी के भंडार हो। यह आशिर्वात देकर सुर्सा चली गई। तब हनमान जी हश्शित ओकर आगे निकले। अगली पंक्तिया है पुर रेखवारे दे की बहु कभी मन कीन ही विचार। आति लेख रूब थारो निसी नगर करो पैसार। इस प्रकार सामद्रस के उपर से चलते चलते हनमान अंत में लेंगा तक पहुंच जाते हैं। तो वहां के हाल क्या है हनमान देखते हैं। भयंगर शरीर वाले करोडों योधा सावधानी से लेंगा नगर की जारों दिशावों में रखवाली कर रहे हैं। हनमान जी लेंगा नगर के बहु संग्यक रखवालों को देखकर मन में विज़ार किया कि अपना रूप थोड़ा छोटा करके ही अंदर जाना उजिद होगा। और सुबह अंदर खुसना तो उतना अच्छा नहीं रहेगा। इसलिए रात के समय नगर में प्रवेश करना अच्छा होगा। देखें ऐसा एक सुन्दर नगरी है लेंगा। इसके चारों और करोडों जो रखवाली करने वाले लोग रख रहे हैं। इसका सुन्दर शित्र यहां आप देख सकते हैं।